डायलाइज़र कितने प्रकार के होते हैं? डायलाइज़र में MEMBRANE कितनी टाइप की होती हैं? इन सभी क्वेश्चनों का आंसर मिलेगा। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें। Hello friends, welcome back to your channel Dialysis Bulletin. आज हम सभी को ही जानते हैं जो डायलाइज़र हम यूज़ करते हैं वो कोई किसी न किसी कंपनी का बना हुआ रहता है एंड हम उन्हीं के नाम से डायलाइज़र को पहचानते हैं, लाइक F5, F8, Nipro के 13M एट्सेट्रा। पर आपको क्या पता है कि डायलाइज़र के स्ट्रक्चर एंड डायलाइज़र के फंक्शन या कर्मक्षमता के ऊपर डिपेंड करके डायलाइज़र को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? तो चलिए आज जानते हैं। MEMBRANE के हिसाब से डायलाइज़र को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है: cellulose, substituted cellulose, cellulose synthetic and synthetic. Cellulose, अब अगर बात करें सेलुलोज की, ये कॉटन से बना हुआ प्रोसेस किया हुआ एक प्रोडक्ट है या MEMBRANE है जिसको फंक्शनल तरीके से चार पार्ट में डिवाइड किया गया है: regenerated cellulose, cuprammonium cellulose, cuprammonium rayon and saponified cellulose. वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें सब्सटीट्यूटेड सेलुलोज की, तो ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो सेलुलोज पॉलीमर से बना हुआ रहता है एंड जिसके सरफेस पे फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप या OH ग्रुप बना हुआ रहता है। फंक्शनली ये तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है इसको: cellulose acetate, cellulose diacetate and cellulose triacetate. अब अगर नेक्स्ट हम लोग सेलुलोज सिंथेटिक की बात करें तो सेलुलोज सिंथेटिक एक सिंथेटिक मटेरियल से बना हुआ रहता है MEMBRANE एंड जिसके टर्शियरी अमाइनो एसिड ग्रुप पाया जाता है। ये वाली MEMBRANE बायो कंपेटेबल होती है एंड इस MEMBRANE का सेलोसिन और हेमफैन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है सिंथेटिक। ये कोई सेलुलोज बेस्ड मटेरियल नहीं है, इसको सिंथेटिक प्लास्टिक से बनाया जाता है जिसको फंक्शनली कुछ मटेरियल ऐड करके या कुछ मटेरियल से प्रोसेस करके उसको बनाया जाता है। ये पांच प्रकार के मटेरियल ऐड किया जा सकता है इसमें। एक है पॉलीएक्रिलोनाइट्रेट जिसको हम पैन के नाम से जानते हैं, polysulfone जो कि फ्रेजिनियस के हर एक डायलाइज़र में यूज़ होता है, polycarbonate, polyamide and polymethyl methacrylate जिसको हम पी डबल एम ए के नाम से जानते हैं। अब अगर बात करें डायलाइज़र के टाइप्स की, तो स्टार्टिंग से यानी कि 1943 से लेके अभी तक डायलाइजर्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है: CoilDialyzer, Parallelplatedialyzer and Hollowfiberdialyzer. अब बात करते हैं कॉइल डायलाइज़र की।
तो कॉयल डायलाइज़र फ्लैटेंड या चपटी सेलुलोज ट्यूबिंग को कॉयल के रूप में लपेट के इसको बनाया जाता है, जिसके माध्यम से डायलाइज़र के डायलिसिस के दौरान जो रोगी के ब्लड होते हैं उसको प्रवाह किया जाता है या फिर फ्लो किया जाता है। एडिक्वेट या आवश्यक सरफेस एरिया पाने के लिए इसकी जो चैनल है उसको लंबा रखा जाता था पहले, एंड इसके दौरान इसका रेजिस्टेंस भी बहुत ज़्यादा होता था। तो इसके इसके फलस्वरूप आपको जो यूएफ है यानी कि अल्ट्राफिल्ट्रेशन जो होती थी ये हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते थे, ये अनप्रेडिक्टेबल था। कभी यूएफ ज़्यादा निकलता था, कभी यूएफ कम निकलती थी। और ब्लड लीक का जो संभावना था ये इसमें बहुत ज़्यादा थी। वहीं अगर पैरेलल प्लेट की डायलाइज़र की बात करें तो पैरेलल प्लेट डायलाइज़र जो है वो एक शीट से बना हुआ रहता था जिसमें सपोर्टिंग प्लेट्स दिया रहते थे बीच में, एंड प्लेट की MEMBRANE को सराहा सहारा देने के लिए ये आपके जो खांचे या फिर जो लकीरें होते थे उसको रखा जाता था, जिसके अंदर से डायलाइजेट प्रवाह किया जाता था या फ्लो किया जाता था। एंड जो इसके सरफेस एरिया थे वो थे 0.2 से लेके 25 से लेके 1.5 मीटर स्क्वायर तक। अब अगर एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की बात करें तो इसमें एडवांटेजेस में ब्लड वॉल्यूम जो था वो 50 से 100 ml तक रहता था, जहाँ पे टीएमपी हम लोग अभी के टाइम में 500 ml, 500 mm Hg तक यूज़ करते हैं, वहाँ पे 100 mm Hg तक इंक्रीज़ किया जा सकता था। सेकेंड पॉइंट जो था वो था हेपरिन यहाँ पे कम यूज़ होता था and minimal clotting of blood, minimal clotting के संभावना थी यहाँ पे। थर्ड ऑप्शन जो था वो था ultrafiltration यहाँ पे कॉइल डायलाइज़र के कंपैरिजन में आपका प्रेडिक्टेबल था एंड कंट्रोलेबल था, इसको आप कंट्रोल कर सकते थे, बढ़ा घटा सकते थे। डिसएडवांटेजेस जो हैं इसमें वो था आपके लोकल थ्रोम्बस जो आउटलेट्स होते थे, आउटपुट्स होते थे या फिर इनलेट्स होते थे, उसमें बहुत ज़्यादा फॉर्मेशन होती थी एंड इसमें बैक्टीरियल ग्रोथ या एंडोटॉक्सिन फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होती थी। इसके वजह से आप इस डायलाइज़र को यूज़ या रीयूज़ नहीं कर सकते थे। वहीं अगर बात करें हॉलो फाइबर डायलाइज़र की, ये न्यूमेरस हॉलो फाइबर से बना हुआ रहता था। इसके जो डायमीटर थी ये 150 से लेके 250 तक का था एंड नंबर ऑफ फाइबर्स यहाँ पे 20,000 से 20 या फिर 20,000 से ऊपर भी होता था, depends on the surface area, length, जो भी रिक्वायरमेंट रहती थी उस हिसाब से।
एडवांटेजेस जो थी इसमें, इसके जो लोअर ब्लड वॉल्यूम थी, इसमें पेशेंट का रिस्क बहुत कम होता था। इसके पहले वीडियो में हम लोग आपको बोले थे कि जितना प्राइमिंग वॉल्यूम या ब्लड वॉल्यूम कम होगा डायलाइज़र में, उतना पेशेंट का रिस्क फैक्टर जो इंटरडायलिटिक रिस्क फैक्टर होता है वो कम हो जाता है। सेकेंड, रेजिस्टेंस ब्लड फ्लो बहुत कम था, इसके वजह से आपके जो ब्लड लॉस होने के चांसेस थे वो कम हो गए। थर्ड, यूएफ यहाँ पे आप बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल कर सकते हो एंड ये रीयूज़ के लिए बहुत ही अच्छा डायलाइज़र है। अब अगर बात करें डिसएडवांटेजेस की, तो यहाँ पे आपको डायलाइज़र को यूज़ करने से पहले आपको जो डायलाइज़र के अंदर में एयर्स हैं उसको ज़्यादा निकालना पड़ेगा ड्यूरिंग प्राइमिंग। हेपरिन यहाँ पे रिक्वायर्ड है आपके, जब भी आप डायलाइज़र करोगे, depends on the patient's body weight आपको हेपरिन यहाँ पे देना पड़ेगा। एंड कभी-कभी एडवर्स रिएक्शन भी हो सकती है, depends on the sterilization process. So अभी तक के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, बेनिफिट लगा हो, तो आप please subscribe, like and share कीजिए। कमेंट करना मत भूलिएगा। आपका अगर कुछ क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। Thank you.